तो दोस्तों आज हम बात करेंगे Amazon Pay ICICI credit card के बारे में, जो कि काफ़ी ज़्यादा फेमस है और काफ़ी ज़्यादा पुराना भी है। ये क्रेडिट कार्ड अगर आप लेते हैं तो ये लाइफ टाइम के लिए फ्री मिलता है और इसमें कोई भी ज्वाइनिंग फ़ीस नहीं लगती है। इससे पहले हमने डिस्कस की थी एक्सिस बैंक क्रेडिट कार्ड के बारे में, IDFC first bank card के बारे में और AU small finance bank credit card के बारे में भी हमने डिस्कस की थी। उनके बारे में भी काफ़ी डिटेल में वीडियो बनाई थी। अगर आपने वीडियो नहीं देखी, वो क्रेडिट कार्ड आपको अप्लाई करना है, उनके बारे में जानना है तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। इस वीडियो में हम प्रॉपर जानेंगे कि क्या क्या इसके बेनिफिट हैं, क्या इसके एडवांटेज हैं, क्या डिसएडवांटेज हैं और इसके हिडन चार्ज के बारे में भी हम बात करेंगे, जो कि कोई डिस्कस नहीं करता है। कई बार क्या होता है, बैंक एजेंट आपको फ़ोन करता है और आपको कार्ड के बेनिफिट गिनाने लगता है, लेकिन हिडन चार्ज के बारे में बात नहीं करता है। वो हिडन चार्ज क्या होते हैं, कितने तरह के होते हैं, छोटे होते हैं या बड़े होते हैं, उनके बारे में कोई बात नहीं की जाती है। बस आपको कार्ड की अच्छाइयाँ गिना दी जाती हैं, बुराइयाँ नहीं गिनाई जाती हैं और आपको कैसे ना कैसे कन्विंस किया जाता है कि आप कार्ड को ले लें और फिर हम एक दो साल तो अच्छा चलाएं और फिर उसके बाद धीरे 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 पैसा काटने लगें। तो वो चीज़ों से आपको बचना है। उसके लिए आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत होगी, प्रॉपर वीडियो देखने की ज़रूरत होगी। इसलिए ये वीडियो आप पूरा लास्ट तक देखते रहिए, आपको हर चीज़ डिटेल में मिलेगी। थोड़ा वीडियो लंबा हो सकता है, थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है, लेकिन अगर आप पूरा वीडियो देख लेंगे तो आपको इस कार्ड के बारे में पूरी जानकारी मिल जाएगी, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम प्रॉपर इनकी ऑफिशियल Website पे देखेंगे कि ये क्या-क्या एक्चुअल बेनिफिट देते हैं, कौन-कौन से चार्ज लेते हैं। तो इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे और इस कार्ड का पूरा एनालिसिस करते हैं, इसका पूरा रिव्यू करते हैं। बस आपको वीडियो छोड़ के नहीं जाना है, अगर पूरी डिटेल चाहिए तो आपको लास्ट तक वीडियो देखना पड़ेगा, क्योंकि लास्ट में एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आप पता लगा सकते हैं, कोई भी क्रेडिट कार्ड में पता लगा सकते हैं कि इसमें हिडन चार्ज कैसे चेक किए जाते हैं, कहां पर आपको ये देखने को मिलते हैं। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन में और इनकी ऑफिशियल Website पर हम जान लेते हैं इनके कार्ड के बारे में, एक्चुअल बेनिफिट क्या है, वो सारी चीज़ें हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हम इनकी ऑफिशियल Website पर आ गए हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमने अमेज़न पे का क्रेडिट कार्ड खोला हुआ है। यहाँ पे Amazon Pay ICICI bank credit card खुला हुआ है और इसके बारे में कुछ जानकारी यहाँ पे दी गई है, इसको आप पढ़ सकते हैं इनकी Website पे जाके। हम यहाँ पे बेनिफिट की बात कर लेते हैं। बेनिफिट क्या है, सबसे पहले इन्होंने यहाँ पे लिख के रखा है कि no joining fees and annual fees, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कोई भी ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस नहीं देना है, इस चीज़ को इन्होंने हाईलाइट करके रखा था पहले ही। और यहाँ पे सेकंड जो पॉइंट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, जो कि है आपके जो रिवॉर्ड्स हैं उसकी कोई एक्सपायरी और कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। आप कितने भी रिवॉर्ड पॉइंट कमा सकते हैं और इनकी जो डेट है वो कभी भी नहीं निकलेगी। जैसे कि बहुत सारे कार्ड ऐसे होते हैं कि उनकी एक्सपायरी डेट निकल जाती है, वो एक्सपायर हो जाते हैं पॉइंट एक साल में, छः महीने में, दो महीने में, तीन महीने में। तो अगर आपके रिवॉर्ड्स जो हैं वो एक्सपायर हो जाते हैं तो आप उनका यूज नहीं कर पाते हैं, वो एक तरह के रुपए ही होते हैं, तो उनका आप यूज नहीं कर पाते हैं तो वो ख़राब चले जाते हैं। लेकिन इसमें ये सबसे अच्छी बात है कि ये चीज़ें जो है एक्सपायर नहीं होती हैं। आईडीएफसी का कार्ड भी ऐसा है कि उसमें मैंने जो रिव्यू किया था उसमें भी पॉइंट एक्सपायर नहीं होते थे, उनकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं होती। ऐसी ही सुविधा जो है इसमें भी है कि इसके जो पॉइंट है उसमें एक्सपायर नहीं होने वाले। तो ये एक अच्छा पॉइंट है जो कि मुझे पर्सनली अच्छा लगता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि reward can be earn purchase over ten crore product on Amazon dot com. इसका मतलब ये है कि आप इनके प्लेटफॉर्म से यानी कि अमेजोन से आप इन पॉइंट का यूज करके कोई भी प्रोडक्ट खरीद सकते हैं। तो आप ही बताइए, अमेजोन से आप कुछ भी खरीद सकते हैं, तो ये एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि अमेजोन पर तो सब मिल जाता है लगभग। तो 10 करोड़ प्रोडक्ट में से आप कुछ भी खरीद सकते हैं और आप इसमें जो है इन्हीं पॉइंटों का यूज कर सकते हैं, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। अगला जो पॉइंट है वो भी बढ़िया है कि नो कॉस्ट ईएमआई में आप इसमें यूज कर सकते हैं ये वाला कार्ड, और तीन से छः महीने का जो है ईएमआई में पेमेंट कर सकते हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन ये सुविधा और भी कार्ड देते हैं। यहाँ पे रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू भी इन्होंने दिखाई है कि एक पॉइंट की वैल्यू जो है एक रुपये है। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात ये है कि ये जो पॉइंट है ये ऑटोमेटिक अमेजोन पे बैलेंस में चला जाता है और अमेजोन पे बैलेंस से आप कुछ भी खरीद सकते हैं। ठीक है, आपको अमेजोन से कुछ भी खरीदना है तो वो आप खरीद सकते हैं अमेजोन पे बैलेंस से। ठीक है, तो ये एक बहुत अच्छी बात है, आपको कुछ करना ही नहीं है, कोई रिडीम नहीं करना है, आपको शॉपिंग कर लेना है डायरेक्ट, या अमेजोन पे से आप पैसा निकाल भी सकते हैं, अपने बैंक अकाउंट में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगला हम बेनिफिट देखें तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप तीन परसेंट कैशबैक पाएंगे जब आप अमेजोन से कोई भी शॉपिंग करेंगे, अगर आप अमेजोन के प्राइम मेंबर नहीं हैं तो भी। ठीक है, अगर आप प्राइम मेंबर हैं तो आप पाँच परसेंट कमाते हैं। ठीक है, यहाँ पे नहीं मेंशन है, लेकिन आपको पाँच परसेंट कैशबैक मिलता है अगर आप इनकी वेबसाइट से कोई भी परचेस करते हैं, और अगर आप प्राइम मेंबर नहीं हैं तो आपको तीन परसेंट मिलता है। ठीक है, तो ये भी पॉइंट है और बढ़िया चीज़ है। इसके अलावा आप यहाँ पे आगे देख सकते हैं कि आपको बाकी एक्सपेंस पे जैसे कि शॉपिंग हो गया, डाइनिंग हो गया, इंश्योरेंस पेमेंट हो गया, ट्रेवल हो गया, कुछ भी हो गया, अगर आप वहाँ पे स्पेंड करते हैं तो आपको एक परसेंट कैशबैक मिलेगा। ठीक है, अब यहाँ पे और भी ऑफ़र आते रहते हैं, वो भी आप एंजॉय कर सकते हैं, ये लिखे हुए हैं।
अब यहाँ पे आप एक चीज़ देख सकते हैं, हर Website में आपको एक चीज़ ज़रूर मिल जाएगी जो कि है कि आपको ये लोग चार्ज नहीं बताते हैं, चार्ज छोटे अक्षरों में अपनी Website पे लिख देते हैं। अब ये चार्ज ज़ीरो भी हो सकते हैं, मैंने ये नहीं बोला कि ये चार्ज ज़्यादा लंबे चौड़े होंगे, ज़ीरो होंगे तो भी ये छोटे अक्षरों में लिखेंगे, क्योंकि बाकी कार्ड के ज़ीरो नहीं होते, हर कार्ड के ज़ीरो नहीं होते, लेकिन जिन कार्डों के ज़ीरो होते हैं उनके भी उन्हीं के साथ लिखे जाते हैं। तो वो लिस्ट आपको निकालना है। तो ये दो तरीके से होती है, या तो ये अपनी Website पे मेंशन कर देते हैं क्लियर कि इस कार्ड में कोई भी चार्ज नहीं लगेगा, या फिर ये अलग से एक पेज बना देते हैं जिसमें सभी कार्डों की लिस्ट होती है और उसमें वन बाय वन सभी कार्डों के एनुअल चार्ज लिखे हुए होते हैं। जैसे कि मैंने H D F C shoppers card के बारे में बताया था, उसमें एक लिस्ट बताई थी, उसमें एच डी एफ सी के सभी कार्ड थे और सभी कार्डों के एनुअल चार्ज भी लिखे हुए थे। तो ऐसे ही सभी बैंकों के क्रेडिट कार्ड के चार्जेस की लिस्ट होती है, या फिर पर्टिकुलर उस कार्ड के पेज पर नीचे लिखा होता है कि इसमें कोई चार्जेस नहीं लगता है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें क्लियर लिखा हुआ है फीस के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कि joining this exclusive program cost absolutely nothing to term of joining and annual fees, we do not charge you any joining और एनुअल फीस, ठीक है। तो इन्होंने क्लियर साफ कर दिया कि हम कोई भी फीस नहीं लेते हैं इसके लिए, तो ये क्लियर हो गया आपको। लेकिन कोई कोई क्रेडिट कार्ड में ये चीज़ नहीं होती है, तो ये लगता है कि कहीं ऐसा ना हो कि आपसे भविष्य में कोई चार्ज कर ले। तो मुझे ये अमेज़न पे का क्रेडिट कार्ड जो है मुझे काफ़ी साफ़ सुथरा और ट्रांसपेरेंट लगा। आप चाहें तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे के रखी है। मैंने इस वीडियो में कोई भी डिटेल कवर ना की हो तो आप उसे कमेंट में बता सकते हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाइए। इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।